हमने अभी तक boolean, number, string और array यह यहां तक के data type पढ़ दिया है यह सारे math operator complete कर लिया है, if else पढ़ दिया है, termary operator भी पढ़ दिया है तमाम comparison operator देख लिया है हमने, logical operator सारे देख सुके है अब हमारे पस for loop भी कर लिया है, map नहीं किया शेयन, map भी कर लिया है तो हमारे पस रह गिया ES6 का function और object, यह दो चीज़े रह गई है हमारे पस अच्छा, तो पहले मेरा ख्याल है कि हम function को देख लेते है, उसके बाद object को देख लेंगे, आफरी चीज़ तो हमारी होगी, वो object को देख लेंगे यह Github में मौझूद है, Github में कुछ हुआ हुआ है नहीं पढ़के देख लेते हैं कि मुश्किल ही असान है, पता जल देख लेते हैं क्योंकि function हम काफी ज़्यादा पहले ही देख चुके हैं हमें functions पहले से ही पता है थोड़े से, क्योंकि जब हम input और output जब ले रहे थे तो उसमें function call हो रहा था है, form submission पर function call होता है तो मैं यहाँ पे एक नया folder बना लेता हूँ जिसमें कहता हूँ 19 ES6 functions ठीक हो गया अच्छा function जो है न मेरे भाई function do sum यह है function के classic syntax return यह मैंने आपके सामने ने एक classic जो function का वह होता है syntax एक classic function लिखा है वही limitation इसके नाम में भी है सही है उसके बद parenthesis open और parenthesis यहाँ पे close अच्छा उन parenthesis के दर्म्यान में function के parameters ठीक है function के parameter मेरे पास दो parameters है अच्छा यह parameter लेना optional है मुझे जरूत होगी तो मैं लोगा नहीं होगी तो नहीं लोगा ठीक है function के parameters उसके बाद function की body है यह bracket जहां से शुरू है और यह जहां पे खतम है यह function की body है ठीक है अच्छा उसके बाद function कोई न कोई चीज return करेगा तो यह function बन गया जब function बन रहोगा न उस वकट क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा नहीं वह memory में कोई जगह लेगा नहीं processing power लेगा कुछ भी नहीं लेगा यह सिर्फ बन के रेजिस्टर हो जाएगा, एक्जीक्यूट नहीं होगा, यहाँ पे अच्छा, बॉडी के अंदर मैं जितने लाइन फोर्ट चाहूं लिख सकता हूं, आखर मैं मुझे रिटरं लगाना है, अच्छा, अगर मैं यह रिटरं लगाना भी ऑप्शनल है, अगर म अगर मैं दो सम्झे एक फंक्शन का नाम है, आप कोई भी इसकी जगा नाम रख सकते हैं अपनी बरजी का, ठीक है, अच्छा, तो अब यह फंक्शन चलेगा कैसे, पहले हम ज़र बनाना और चलाना देग लेका है, फिर हम समझेंगे कि इसको हम बनाते ही क्यों हैं दफर्स अच्छा, यह जो call signature है ना, यह parenthesis open close, ऐसे चपकागे, this is called call signature, यह सिर्फ और सिर्फ फंक्शन पे ही लग सकता है, यह किसी और चीज़ पे नहीं लगेगा, अच्छा, जब इस function को मैं call करूंगा, तो यह दो पैरमेंटर्स है ना मेरे, यह जो दो पैरमेंटर्स है मेरे, यह यह मुझे ऐसा argument यहाँ पास करने पड़ेंगा, ठीक है, तो मैंने का कि 3 और, कॉमा, 5 बिसाल के जो और, यह 4, अच्छा, अब यह function call होगा ना, जब, तो यहाँ पे जो मैंने arguments पास किया है इसको, वो मुझे इस जगह पे पैरमेंटर्स में में मिलेंगे, automatically, नम 1 के अंदर पास कि अंदर मुझे क्या मिलेगा, 3, और नम 2 के अंदर मुझे क्या मिलेगा, 5, 4 मिलेगा, 54, सभी है, अच्छा, फिर, इन दोनों पैरमेंटर को, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, प्रोसेस करूँगा, इसकी बॉड़ी के अंदर, जो मर्जी मुझे प्रोसेस करना है, वो कर लूँगा आखर में चै letter करोंगा अब करय अ कर अखर में चैनल लंगा के आखर में लगांके एक वैल्यू बना ऩर इन दोने अ तोनों पैरामिर्स को लेकर उसको प्रोसेश कर एक वेल्यू बना के रिटर्न करोगा, बीच में मैं जो मरजी करता रहा है, वो मेरा मसला है, जो भी काम मुझे करता है, अच्छा, मैंने अभी क्या रिटर्न किया यहाँ पर, num1 प्लस num2, तो num1 की जगा पर क्या आजाएगा, 3, num2 की जगा पर 54, और दोनों को सम करके क्या बनेग 57, तो यह 57 यहाँ से रिटर्न हो जाएगा, रिटर्न होने का मतलब आप सब लोग जानते हैं, कि यह जो फंक्शन कॉल है न, यह क्या आजाएगा, यह फुद गायब हो जाएगा, इसकी जगा पर 57 आजाएगा, यह जो भी वैल्यू होगी, आपके केसमा, वो आजाएगी, तो क्या इस 57 को अभी मैं किसी वैरियेबल में पकड रहा हूँ, इस रिटर्न वैल्यू को, नहीं पकड रहा हूँ, तो यह हवा में उड़के जाय हो जाएगा, अच्छा, मिसाल के दौर पर मैं इसके आजाएगा, थीक है, तो अब क्या होगा, यहाँ से जो वैल्यू, इत इसको मैं किसी वैरियेबल में पड़ा सकता हूँ, तो यह इसका सिंटेक्स समझ में आ गया, कि यह फंक्शन बनेगा कैसे और यह चलेगा कैसे, अब सवाल यह है कि यह क्या है, और क्यों बना रहे हैं, जिन लोगों को थोड़ी बहुत प्रोग्रामिंग आती है, क्या हो इ रियूस, रियूस भी और रियूस भी, अच्छा, करीब करीब बताया है, तो ने सही बताया है, और कोई अपना इजारे खायल करना चाहे, इन्होंने जो बात बता दी यह उसके लाबा भी वह इसका खायदा गर है, तो बताएं बीज, इक वरेट में और सुनना चाहरा हूँ, अगर वो आप में से कोई अगर गोल करो, बड़ी कुशी होगी मुझे, जिनको थोड़ी बद प्रोग्रामिंग आती है, उनकी बात करो, फंक्शनलिटी, मतलब सम तो मैं कर रहा हूँ, वैसे भी कर सकता हूँ, मैं फंक्शन में क्यों कर रहा हूँ, री यूजबिलिटी तो हो गई, वो तो बता गिया है, और पिल्कुल सही बताया है, कोड्रिपिटेशन भी बच रही है, मतलब एक ही कोड्रिउज हो रहा हूँ और यह वही बात हो गई, एक फाइदा इसका और बहुत बड़ाःगा था, और असल फाइदा वही है, Reusability तो मतलब सात में आता है, तो मेन दो फायदा है, जिनमें से बड़ा फायदा जो है वो मैं सुनना चाहरा हूँ विव क्या है? एक reuse और दूसरा एक बड़ा फायदा जो है वो अभी तक किसी नहीं नहीं बोला करें नहीं आ सिह जली। बताओ कि फायदा हुथ हूथ है, इसूरत कि फायदा है, वाधर फायदा है? इन एनी प्रोग्रामिंग लेंगेज। अपरेशन परफॉर्मिंग क्या मतलब थोगा सिंपल लजों में बगाओ, मुझे भी समझेगा। अचा मेरा प्रोसार ना थोड़ा स्लो है। कोई अगर आप में से बंदा कोई मुश्किल बात करता है ना तो मैंने समझ में याता। मुझे उसको प्रोसेस करने में टाइम लगता है। आप में बहुत सारे लोग बड़े तेज हैं, आपको प्रोसेर बड़ा थेज है। मिसाल के दोर पर देखो अभी तो मैं कर रहा हूं सम। कल को मैं इसमें linear regression कर रहा हूंगा। linear regression का input क्या होता है। एक math है मुझे भी नहीं आती बाइदव है। ऐसी मुझे बस नाम पता है। math है मुझे नहीं आती बाइदव है। एक number होते हैं 10-12 number होते हैं। वो हम देते हैं तो उसका वो linear regression निकाल गया। ऐसी होता है। मुझे इतना सही पता है। यह मतलब इस तरह है कि बहुत सारे mathematical functions होते हैं। जैसा कि दो number हैं। उन दोनों number आपको cos theta पतनी क्या निकालना है। तो वो अले सारे काम होते हैं बड़े complicated होते हैं। यह चलो थोड़ा असान कर देता हूं जो मुझे पता है वो बता देता है। जैसे मुझे 10 number मिलेंगे यह एक area मिलेगा उसमें कितने भी number हो सकते हैं। उस पूरे area का मैंने average निकाल के return करना है। तो average निकालने का जो formula है वो थोड़ा सा ऐसा है कि उसमें mistake हो सकती है। उसमें mistake हो सकती है। अगर वो यह average निकालने का formula अपको 10 जगा अला अला टाइप करना पड़े। तो किसी एक जगा अगर आपने mistake कर दिया ना। यह मिसाल के दौर पर आपको बाद में पता चला है कि जो formula आपने figure out किया था वो सही था ही नी। क्योंकि आपको पता है average निकालने के 15 अलाग अलाग formula होता है। यह पता है किसी को? पता है किसी को इसमें बडेग एक्प करोती है अर्थमेटिक मेंस ? अच्छा आँछ ? अच्छा आफरेज कोई मैना वहता है लेकिन वेल मेरे पास एक प्रोजेक्टायात हा थह या कुछ और से बालय कि उसमें वह कुछ ज्यचेन से देता था फी इसमें बॉसाम प्रहेज ल्यों निगालते था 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 तो some time क्या होता था कि जो weight होता था थोड़ा equal नहीं होता था तो एक उसका भी अलग से formula होता है वो detect करता है कि weight किस तरफ ज्यादा है तो वो फिर उसी तरह से उसका average निगालता है कि वो weight बराबर हो जाए सही है quadratic means quadratic means quadratic means quadratic means नहीं वो अभी मैं नाम उसका भूल रहा है बड़ अच्छा नाम तो उसका वो पंद्रह अलग अलग होते हैं पंद्रह अलग होते हैं वो उसके ना formula है average निकालने कि अ derivative integration नहीं नहीं derivative नहीं हो जाओ या नहीं क्या पता हूँ सही भी कह रहा हूँ क्योंके मुझे मैं नहीं पता तो मुझे इतना idea नहीं हो उसका different formulas of average average अभी मेरे वो बिल्कुल ही निगल गया जाएंसर उसका इक बड़ अच्छा नाम है वो लिखते हैं न तो वो पंद्रह के पंद्रह एक list आ जाती है उसकी वेल तो उससे हम डिटेक्ट करते थे कि वो जो सेंसर से डेटा आ रहा है उसमें कोई problem तो नहीं होगी मिसाल के तौर पर अगर मैं से ड्राइंग हैप में आपको खोल के बता हूँ न कि क्या होता है मैं जस्त आपको समझाना जा रहा हूँ कि function हम क्यों यूज कर रहे हैं उसके context में आपको ये सारी बाते मता रहा हूँ मैं खुल जावी अच्छा मिसाल के तौर पर अब ये आपका एक dataset है इस class के students है अच्छा ये 100 है ये 50 है और ये 0 है अब यहां पर test हुआ तमाम student ने अच्छा score किया सही है ये kind of कोई 75 पे जा रहा है ये भी 75 पे जा रहा है ये 75 पे है सही है ये 80 पे है ये 75 पे है ये 75 पे है ठीक है ये हो गया अब इनका में average निगा लूँ में तो क्या है एक अंदाजम 75 पे है ये कुछ पॉइंट उपर नीचे होगा 70 से लेके 75 के अराउंड कुछ आ रहा है ऐसे है ना और ये average सही है ये average सही है ना make sense है लेकिन अगर चार स्टूडेंट ऐसे हो जो एपसंट हो जाए जिरो जिरो प्या जाए अब इनका अब इनका अब जाएगा अब कम हो जाएगा average तो अब जो average निकलेगा ना this average do not represent the correct data या जो भी इसको बोलो मतलब जो चीज average का मकसद होता है ना वो फौद हो गया यहां मैं average निकालूंगा average कम आ जाएगा हालेके student score तो अच्छा किया है तो अब इसका एक तो तरीका ही है कि मैं कम वालों को हटा के फिर average लो एक तो तरीका ही है लेकिन बिल्कुल नहीं अटा सकता मैं क्योंके किसी ने 20-25 वाले भी बन दे हैं यह लो यह 10-10 वाले दो आ गए सही है फिर इदर थोड़े और ज्यादा आ गए आखर में कुछ दुबारा 70-80 वाल है सही है मेरा कुछ इस तरह का डेटा है बीच में एक दो और भी ऐसे तो अभी जो ग्राफ बनाए न वो कुछ इस तरह का बनाए अभी कुछ इस तरह का ग्राफ बनाए फिर एक ग्राफ ऐसा भी हो सकता है एक ग्राफ ऐसा भी हो सकता है सही है एक ग्राफ जो वो ऐसा भी हो सकता है एक ग्राफ ऐसा भी हो सकता है जी छोड़ें तो इस तरह के ना 15 अलग अलग जो वो distribution graphs बने frequency distribution है क्या है अच्छा तो इस तरह के ना कोई 15 अलग अलग जो हो सकते है possibilities तो हमारे बस एक formula होता है उसके जरीए हम detect कर लेते हैं कि यह data कैसा है यह उस data को हम transform कर लेते है जो बीच में छोटे छोटे वाले इसको अगर मैं ascending water में align करूंगा तो यह 100% क्या हो जाएगा यह ऐसा वाला हो जाएगा 100% हो जाएगा क्योंकि शुरू में मैंने छोटे कर दी बाद में आखर में बड़े वाले तो अब उसका इग अलग formula होता है average निकालने का समझ रहो तो average निकालने के भी 15 formula होता है अब मिसाल के दौरब मुझे तो यह पता ही निती बात मैं तो developer हो ना मुझे क्या पता उसने काई रिसका average निकलेगा वो engineer है उसको by default समझ रहा है कि इसको engineer को तो by default हो जाएगा न यह कि अच्छा यह average निकालेगा मतलब है पहले detect करेगा फिर निकलेगा और कौन सा correct आ रहा है तो मैंने लगा दिया 15-20 जगब है अब उसने बात में काया कि यह function जो है जी दो में पेजता हूं उसने का यह function जो आपने लगाया न यह तो सही data नहीं दे रहा उसने क्योंके वो चेक किया था अलगा लेकिन अब मैं क्या करूंगा मेरा जो एक ही function है अब मैं उसने का लेगा उसी function में मुझे एक एरे मिलता है 100 नंबर होते हैं 200 नंबर होते हैं उनका मुझे अबरेज निगा लोगा तो अब मैं उसी एरे पर डिटेक्शन लगाऊंगा कि कौन सा वले टाइप है और उसे साब से अलग अलग 15 फ लगे वे होंगे अलग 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 नहीं कर सकता अगर दस अलग अलग जगा करूंगा गलतिया होंगी फिर अगर चेंज करना पड़ा मुझे दस जगा पर चेंज करना पड़ेगा यह और पेइनफुल है तो हम क्यों यूज करते हैं function कि हमारा एक तो हो जाए complexity height black box हो जाए black boxing technique कहते हैं इसको black boxing क्या होत अब दूसरी तरफ से output निकलता है बीच में क्या हो रहा है न अंदर इससे आपको लेना देना नहीं है इसको एप ब्लेक बॉक्सिंग है कि आप उपर से उसको देंगे कह रहें है अब अंदर कैसे उसको detect करता है क्या करता है इससे आपको लेना जाए वो एक बन गिया test हो अब दुबारा आपको सोचने की जरूद नहीं है आप उसको नंबर देंगी और से नीचे वो डिटेक्ट करेंगे खुद एक आपको रिटन देगा आपको दुबारा सोच तो यह कॉंपलेक्सिटी हाइड होगा यह सबसे बड़ा बेनेफिट है फंक्शन का नंबर दो बे अच्छा उसके लाबा भी छोटे-छोटे बहुत सारे बेनेफिट्स हैं मिसाल के दौर पर फंक्शन के अंदर जो वेरियबल बनता है ना वो मैमरी में कोई जगा नहीं लेता ठीक है मिसाल के दौर पर यह फंक्शन मैंने बना के छोड़ा हूँ है इसके अंदर कोई अच् के लोकल वेरियबल होता है तो अब यह जो वेरियबल है ना यह अभी मैमरी में कोई जगा नहीं लेंगे जब यह फंक्शन कॉल होगा तो यह वेरियबल बनेंगे और जैसी फंक्शन कंप्लीट होगा यह आटमाटिक मैमरी से खतम हो जाएंगे तो फंक्शन बनाने से मैमर लोगों को continue करते हैं अच्छा यह जो मैं जिकर कर रहा था ना उस ताइम कि वो 15 अलग अलग होते हैं उसको हम कहते है probability distribution तो मैंने का सब को मैं जिकर किया तो बता दू मैं यह वो list सब चीज़ों सब नामों की list है यह देखे रहे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, ठीक है और यह कुछ experimental है 15, 16 तो यह वाला देखे रहो binominal distribution में इस तरह की होती है यह binominal distribution है इसका अगर मैं average निकालूंगा ना नॉर्मल तरीके से तो यह जो दिखे रहो चोटे 9, 10 यह चोटे-चोटे हैं 12, 13 और कुछ हैं ज्यादा 17 और 15 तो यह सही नहीं निकलता है तो इसको आप कहते हैं binominal distribution है इसका average निकालने का formula थोड़ा साल है अब उसके बार यह देखो यह beta distribution यह इसको update करूँगा ना यह randomly data generate करका असल में दिखा रहा है कि कैसा होता है मैं इतनी बार भी update करूँगा यह अपने pattern को रखेगा यह pattern beta distribution के लाता है अब इसका अगर मैं average निकालूंगा लेकर एक हैसमें 180 और एक हैसमें 60 और बाकि सारे 60 हैं तो इसका जो on average आएगा ना वो आ साल है तो इस तरह यह पंद्रा है ना पंद्रा के करीब कुछ है अल्मोस्त है नहीं जब software development गरोगे तो हो सकता है आपका client बोले किया यह वरी distribution ऐसे नहीं होती जैसे आपने की विए ठीक है यह यह लापलेस देख रहा है वसमें बीच में ऐसे इस पाई उठी बिले और rate equal होता है वो भी इभी इसमें आएगा कही न कहीं यह रहा uniform हम जो निकालते हैं uniform वाला यानि हम जो normally average निकाल रहे होता है वो इस वाले पर बिल्कुल साही डेटा देगा almost सारी equal है इसको बलते है uniform distribution अब uniform में भी एक दूसरा है एक uniform whole numbers है यह whole numbers समझ रहे हो इसमें देख रहे हो 2,3,4,5 ऐसे है और इसके अंदर point वाले number है यानि uniform distribution में भी point वाले number का तरीका तोड़ अलग है बगर point वाले का अलग है देख रहे हो यह सारे distributions है अब यह experimental है unreliable friend इस distribution का नाम है यह देख रहे हो एक बिल्कुल ही अलग है और बाकी सारे जाना कोई पता नहीं है किसी लिए कहां जा रहा है कौँ अगर fml distribution है यह तो फिल यह थोड़ी सी ऐसी side वली बात थी तो मैंने वह आप तो बना दी कियो कि मैं सब्सक्राइब नाम भूल गया था तो ब्रेक में मैंने गूगल किया तो मुझे वो फिर याल आगी है अच्छा एक दोस्त आपके अभी यह सवाल कर रहते है कि सर हम जो शुरू में आपने काता है कि हम ES6 पढ़ रहे है वो तो यह है सारा ES5 में भी यह है तो भाई यह है सही है थोड़ा थोड़ा अभी जैसे फंक्शन हमने यह लिखा है इसका एक सिंटेक्स और भी यह फंक्शन लिखने का जो ES6 है अभी वो थोड़ी देर में हम पढ़ देंक तो ES6 हो जाएगा आएगा हम भavam ूरूड़ा नही बुक में ओने का रचिए नयवाले सिंटेक्स का जिकर नहीं है इस इस इना मॉस्टली क्या है सिंटेक्टिक शुगर है क्या है? Synthetic Sugar Synthetic Sugar का मतलब है कि Code होगा पीछे वही लेकिन लिखने वाले को लिखने में अच्छा लगे मज़ा है और पढ़ने वाले को पढ़ने में अच्छा लगे मतलब clean code हो इस तरह की चीजें यह Synthetic Sugar में count होता है ठीक है? तो ES6 ज्यादा तर Synthetic Sugar है जो सारे गाम जो ES6 में होता है वो ES5 में भी होता है लेकिन उसका syntax थोड़ा अजूबा है, मुश्किल है ठीक है? अभी जब हम यह array cloning किये ना जब object cloning करेंगे ना तो हम देखेंगे array cloning, object cloning में ES5 में कौन 6 तरीके होता है तो हमने अभी क्या देख लिया? कि यह function बनता कैसे? function बनाने का syntax देख लिया और उसको call करने का syntax देख लिया अच्छा दो parameter इसमें मैंने बताये में function की definition यह कहलाती है function की definition यह function define कर रहूं कि यह होगा जब मैं function को call करूंगा तो यह काम होगा अच्छा definition में मैंने दो parameter यहां पर बताये में अच्छा यहां से मिरे जरूरी नहीं है कि मैं दोनों pass करूं optional जो मैं pass कर दूंगा वो यहां मिल जाएगा अगर second वाला मैंने नहीं pass किया तो वो undefined मिलेगा इस function के अंदर तो function के अंदर मुझे validate भी करना पड़ता ही अच्छा यह parameter हो और यह भी हो तब function को आगे चलाओ otherwise शुरू मही return कर दो कि invalid data यह तरह कुछ जो बहुत depending on your क्या आप करना चाहिए अच्छा जावा script के अंदर यह जो parameters जो मैं pass कर नहीं argument नहीं यह sequence को follow करता है मतलब पहला वाला जो होगा वो इदर पहले वाले में आके match होगा जो दूसरा वाला होगा वो इदर दूसरे वाले में आके match होगा सही है तो sequence को follow करता है कुछ दूसरी languages में sequence follow नहीं होता उसमें named parameter होता है तो इसमें sequence follow होता है सही है अच्छा यह बात समझने आगी यह छुटी चुटी डीटेल है function की जो हमें पता होनी चलिए अब हम यह देखते हैं के इस एक function बना लते हैं और ताके इसकी practice हो जाए एक function कौन सा बना लते हैं percentage calculate करने हैं सही है उसको हम देगे एक total mark एक octane mark और वो मुझे percentage calculate करके बता दे और percentage कैसे calculate करके बता है decimal point की बगएर क्योंके normally हम divide मारते हैं तो वो point के बाद भी number आ रहे होते हैं तो मुझे वो decimal point ना होता है मुझे वो सीधा करके बता है बगए decimal point तो हम एक जल्दी से क्या करते हैं चुटना होना सा एक function बना लेता है function calculate percentage यह वैने function का अपने नाम रख लिए calculate percentage अब percentage calculate करने के लिए मुझे क्या चाहिए total, obtain अब इसके अंदर मैं नाम यह जो नाम रखा है न मैंने कोई भी नाम रख सकता हूं मेरी मर्जी कर तो क्योंके यह यह जो parameters है यह equivalent है इस function के local variable के ठीक है यह निसाल के दौर पे अगर मैं let total बनाऊ ना तो यह इसी के equivalent है यह memory में जगा भी ले रहे होता है लेकिन जगा यह कब लेंगे memory में जब यह function चलेगा ठीक है तो यह दोनों जोंगे वो क्या है यह असल में variables है तो यह से अगर हम अभी form बगेना बनागे हैं तो यह number one लिखते हैं तो इसके जरी calculate करागे वापस screen पर दिखाते हैं सही है अच्छा इसके अंदर मैं वो वो character इस्तेमाल कर सकता हूं जो variable के नाम में valid हैं मिसाल के दर पर underscore dollar मैं इस्तेमाल कर सकता हूं फिर इसको मैं number से नहीं शुरू कर सकता ठीक है variable का नाम number से शुरू, तो जो जो variable के नाम में रिस्ट्रिक्शन है, वोई नाम में इसमें भी रिस्ट्रिक्शन है, और वोई नाम में इसमें भी रिस्ट्रिक्शन है, अच्छा, total मैंने बगड़ दिया, obtain बगड़ दिया, अब कैसे होता है, calculate, let, percentage equals, क्या formula होता है, पता है किसी को, obtain, multiply by 100, divided by total, अच्छा, पहले इसमें multiply करना है, ठीक है, तो ambiogilti से बचने के लिए मैं इसको bracket में कर देता हूँ, वैसे तो ये सही करेगा, में ambiogilti से बचने के लिए मैंने का ये पहले करो, फिर total से इसको जो क्या करो, divide करो, ये हो गया, अब percentage में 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 रिपस क्या आ चुका है, एक percentage आ चुका है, जो के point में कोई लगई value होगी, most probably, अच्छा, फिर अब मैं क्या करोंगा, इसको छोटा करोंगा, मैं मुझे point हटाने, ठीक है, तो मैंने का percentage equal to percentage dot two fixed, ठीक है, मैंने कोई decimal point मुझे नहीं चाहिए, अच्छा, ये जो two fixed का formula ये करता है, ये जो result के नहीं देता है, वो string में दे रहो होता है, लेकिन अभी मेरा purpose ही है, इसको तीन हले लाइनो में करने का, मैं बताना चाहरा हूँगा, ये लंबा procedure भी हो तो ये, उसी में benefit channel हो रहा है, अच्छा, ये होगया, बही number में convert हो गया, और कुछ करना है, कैस के उपर होगया, मैंने का return, और percentage, अब ये calculate percentage में में दो number दोंगा इसको, और उन दोनों को देखते वही है, उसका percentage calculate कर देगा, अच्छा, शुरू में मुझे ये भी बताना है, check करना है, कै कहीं है, दोनों में से को ये missing तो नहीं है, ये भी मुझे check करना है, तो मैं शुरू में ये flag आ देता हूँ, ठीक है, मैंने का total and obtained, ये वाल operator पढ़ सब्सक्राइब कर देता है, कै, total जो है, अगर वो false हो, तो not लगाने से वो क्या हो जाएगा, वो truth ही हो जाएगा, और, अगर obtained अगर false हो, तो उस पर भी मैंने not लग लगे, मैंने not total और not obtained, इन दोनों में से कोई एक भी बात true हो जाएगा, क्या करवाओ, आप यही पर return करवाओ, और आप उसको क्या बोलो, null करवाओ, मतलब कुछ भी value ना दे, null करवाओ, मतलब कुछ भी value ना दे, null करवाओ, तो इन में से कोई एक भी value होगर, क्या होगी, इन दोनों में से कोई एक भी value missing अगर होगी, तो क्या करेगा यह, percentage आगे calculate करने की तरफ जाएगा ही नहीं, ठीक है, अच्छा फिर, अब मुझे यह भी चेक करना है कि यह दोनों number ही होने चाहिए, सब्सक्राइए, कैसे चाहिए होगा होगी, यह number है के नहीं, उसके लिए एक function होता है, is, nan, सब्सक्राइए, is, nan, सब्सक्राइए, is, nan, is, nan, क्या करता है, अगर यह number के लावा कुछ भी होगा न, इस से बात समझ में आरी कि, अगर यह number not a number हुआ, तो यह true देवा, मैंने कहा कि, is, nan, total, के total अगर not a number हो, या, obtain अगर क्या हो, not a number हो, ठीक है, इन दोरह में सब कोई एक भी nan हो जाए, तो भी क्या कर हो, यह ही से वापस चाहिए, हमने यह check कर लें के value होनी चाहिए और value number ही होनी चाहिए, कोई और चीज नी होनी चाहिए, कोई और ऐसी चीज जो मुझे चेक करनी है, यह भी मुझे check करना है, कि obtain जो हो, क्या हो, obtain जो हो, ज्यादा हो जाए अगर, equal हो जाए, 100, 100 हो जाए वो सही है, obtain अगर ज्यादा हो जाए और total क्या हो जाए, कम हो जाए, total यह नहीं, मिसाल के दुरूपे, obtain में 101 आ गया, total से बढ़ा हो जाए, यह 100.1 भी आ गया, तो obtain बढ़ा हो जाएगा न, तो उस सुरत में भी मुझे क्या करना है, return कर देना है null यहासर, यह कोई message भी return करवा सकता हूँ, कोई string में message, लेकिन खिलाल में null करवा रहा हो, कि कोई भी ऐसी बात हो जाए न, तो वो null return कर देना, आगे नहीं पड़े लोग, अच्छा, यह 3 validation थी, यह मुझे लगा, तो अब imagine करो, जहाँ जहाँ पर मुझे calculate करना है percentage, वहाँ पर मुझे चीज़े चेक करना ही सही है न, असूलन, वरना तो code error करेगा, कोई user तो कुछ भी value दे, user को तोड़ी पता है, वैसे form पे validation लगाई गी हमने, लेकिन form की validation तो by pass भी हो जाती है, आप जाती है, आप जाएंगे inspect element करके required अड़ा दे न, हो गया, जाएंगे inspect element करके type number की जगा, type string कर दे, number, text कर दे, change हो जाती है, सही है, तो यह validation मुझे लगानी चाही है, घर जगा, तो अब क्या हुआ हुआ, कि इतना लंबा code हो गया, मेरा किसके लिए, just a percentage के लिए, जब यहां पर कोई complicated चीज अगर में calculate कर रहा हूं, तो यह पर और लंबा हो सकता है, तो यह एक ही दफ़ा लिखोंगा, सब जगा इस्तामाल करूँगा, इसमें कोई गल्ती कर दी, अगर मैंने साल के दौर पर यह formula को बात में realize हो कि तो गलत formula ला दी है, तो मैं just एक जगा change करू सब जगा हो, set हो जाएगा, ठीक है, अचा, अब इसको मैं calculate करना हूँ, calculate करना चाहता हूँ, तो मैं data कहां से लूँगा user से, form पे से data लूँगा कराई, अचा, तो एक form बना लेते हैं, जल दी से, मैंने का form, सही है, मैंने का on submit, on submit पे क्या लगाउँगा, मैं आ, submit, submit function इसका नाम लगा है, मैंने लगा है, कि ये submit क्लिक करने पे, ये function चलेगा, और मैंने साथ में return false लगा लगा लिए, जिससे ये page refresh ना होगा, अब इसमें मैंने एक input लेना है, एक input लेना है, इसका type होगा, number, ठीक है, और इसमें मैंने का कि बई, total marks हों गई है, total marks, उसके बाद मैंने का, line change करो, और इसी तरह का, एक input और देदो, और उसका नाम लिए रिखो, O, B, T, A, I, N, A, D, obtained marks, ठीक है, इसको मैं एक ID भी देता हूँ, जिससे मैं इसका data उढ़ा सको बाद में, मैंने का obtained इसकी ID है, और इसकी ID है total, ठीक है, दोनों required भी है मेरे पास, तो साप में, required लगा देता हूँ, ताकि जब तक ये data मिलना जाए, form submit ना हुए रहा, और कोई ऐसी चीज जो इस पर मुझे लगानी है, और कोई ऐसी चीज है, जान और प्लेस रोल्डर लगा सकते हैं, calculate मैंने साप में लगा दिया, या total mark तो पर, वो value लगा सकते हैं, 100 की, हाँ, total mark पर value लगा सकते हैं, 100 की, सभी है, कि total mark मैं 100 पहले से लिखा भा रहा हूँ, क्योंकि जादा तर 100 में से calculate कर सकता होगा, अच्छा, अब मुझे नीचे आगे क्या करना है, एक तो ये calculate percentage ना, ये मेरा reusable function है, अब मैंने क्या बनाना है, एक function बनाना है, जिसका नाम किया है, submit function जो मैंने उपर उसका नाम रखा हूँ है, अच्छा, submit function में कोई parameter मुझे जरूद नीए, ठीक है, कोई parameter जरूद नीए, अच्छा, यहाँ पर आगे मैं अच्छा क्या करता हूँ, अच्छा मैंने का, let num1, oh sorry, total equals to document.querySelector, यहाँ नी रहाते है, right, getElementById लग जाता है, लेकिन यह ज्यादा यूज होता है, तो इसलिए यह लगा रहा हूँ है, total कर दी है मैंने, और, obtained कर दी है, यह दोनों चीज़े मेरे पास आगए, अब यह दोनों चीज़े मैं किसको दूँगा, पहले तो मैं हाथ से calculate करता था था नहीं यहापर, अब मैं किसको करूँगा, मैं बोलूँगा, let result equals to calculate percentage, ठीए, यह जो मैंने उपर function मनाया है, इसको मैं पहले को क्या दे दूँगा, total, comma, obtained, अच्छा, इसको मुझे number में भी convert करके देना होगा, otherwise मेरा function क्या होगा, काम नहीं करेंगा, चलो पहले इसको, बेगार इसकी करके देखता है, ठीए, मैंने का result, अब अब अगर result में, या तो मेरे पर null आएगा, या तो मेरे पर असल percentage आजाएगी, तो मैंने क्या बोला, मैंने का if result, ठीक है, if result का मतलब है result अगर truthy value, ठीक है, result अगर truthy value है, तो क्या करो, तो इसको, अच्छा, यहां पर एक result के नाराम से मेरे बास वो भी होना चाहिए, अच्छा, यहां पर बुलूंगा के document.querySelector result.innerHTML equals result, ठीक है, अगर result के अंदर truthy value है, if result, if के अंदर क्या चाहिए उसको? boolean चाहिए, boolean तो नहीं होगा यह, या तो यह क्या होगा, कोई एक number होगा, या तो null होगा, कोई दूसरी possibility तो नहीं है, मेरे function के boarding, तो अगर यह truthy value होगी, तो यह चल जाएगा else, अगर null हुआ तो else चले रहा, सही है, और else में में क्या करका हूँ, मैं उसको बोलता हूँ कि यार, यहाँ पर एक बात रखवाओ, invalid data, सही है, जो आपने data input दिया, invalid input, ऐसे लिखते होगा साब, ठीक है, सब कुछ ठीक है, अब यह function जो है, यह तो reusable, यह तो click पे एक बार ही चलेगा, जतनी बार click होगा, लेकिन यह जो function है, कल को किसी दूसरे form से मैं data ले रहा हूँगा, उसमें भी यह function use होगा, calculate percentage बार, ठीक है, यह मेरे प्रोग्राम के अमदर रेजिस्टर होगे, अच्छा, तो अब इसको चला के देखते हैं, अच्छा, पहले से 100 लिखा बार है एक में, और मैंने कहा कि यार, 70, calculate, invalid data क्यों है, क्योंकि मैंने इसको number में convert करके नहीं दिया, string में ही जा रहा है, input string आया था, string में ही जा रहा है, अब मैं इसको क्या क्या करूंगा, यह मैंने जान बूज के हटा दिया था, कि वह invalid data भी हमारा चल रहा है कि नहीं चल रहा है, पता से लिए, इसको मैंने refresh किया, 70, अब यह क्या देने लग जाएगा, अब भी भी invalid data, ऐसा कैसे बले है, अच्छा, value नहीं लिखी मैंने, dot, value, वैल्यू लिखना बूल गया था न, सही है, 70 आगया, अच्छा, अगर मैं एक का यहां से अभी भी अगर एक का में यह प्लस रटा दू, तो एक क्या हो जाएगा, इस्ट्रीम हो जाएगा, अब मैं अगर लिखता हू 70 इसमें तो, अभी भी 70 दे रहा है, कहा पे convert की रहा है, इसमें मैंने convert तो नहीं किया, मेरे खेल है, इस NAN जो है रहा, वो, नमबर में भी होता है तो वो, स्ट्रिंग में भी नमबर होता है, तो उसको वो समझ जाता है, कि यह नमबर ही है, और यहां पर मैं multiply divide कर रहा हूं, तो उसमें issue वो यह आता नहीं है, प्लस वले में on the other end issue आ जाता है, कि वो concatenate हो जाता है, तो यह हमारा जो code है वो बिल-बिल, सही चल गया, तो इसका मतलब यह है, कि अगर मैं इसको convert ना भी करूं, नमबर में, तो भी यह सही चलेगा, देखते हैं, दोनों से अटागिये में, अब invalid input दे रहा है, इसका मतलब है, मैंने logic में कोई mistake की है, अच्छा, यह is NAN हो या यह is NAN हो, दोनों में से कोई भी इस NAN हो, तो इसको null कर देना चाहिए, लेकिन यह नहीं कर दे है, चलो है, इस पर बापस हम यह number लगा देते हैं, और इसको check कर देते हैं, बाई तवे, इस NAN को मैं यहा पर अलग से चला कर चेक कर लेता हूँ, इस NAN को मैंने दिया यहां पर, अगर 70 को देता हूँ, स्ट्रिंग में नहीं, यह तो पकड़ दे रहा है इसको भी हो, इस NAN false ही बता रहा है, और अगर मैं इसको number में दूँ तो भी से नहीं, मतलब स्ट्रिंग और number दोनों कोई है, समझ रहा है कि यह number है, लेकिन अगर स्ट्रिंग में 23 के साथ एक A भी दे दू, 23 A, तो फिर यह बोलता है हाँ, यह अब के NAN है, अब यह operation नहीं perform कर सकता, तो यह इस NAN का behavior भी देख लिया है, अच्छा तो इसका मतलब है यह हटाया है, यह बोलता है टो, इसको डिवग भी कर लेता है नोड़ा, कि अफिलिए क्यों दे रहा है, अब तो यह 70 इतने से चलने चाहिए न, अब तो यह 70 इतने से चलने चाहिए न, इसमें से कॉन सी ऐसी कंडिशन, नहीं सही होगा, एक पीससे टू हो जाया है, तो यह दोनों तो false हो रहा है, यह दोनो false हो रहा है, मिने अलग से देख लिया है क्या कह रहा है? Octane चोटा है नहीं, इसमें हम देख लिखे ना कि console कर वा लेते है जो भी if होगा उसमें console true हो जाएगा ठीक है? मैंने काया कि यह नल वाला है section हमारा और उसके बार यह क्या है? यह एनन वाला section है और यह हमारा जैवो greater वाला section है. तो अगर देख लेते हैं. अच्छा नहीं तो अगर इस्ट्रिंग को अगर मैं मुल्टिप्लाइ करता हूं तो वो में नमबर ही देता है मुझे. यह हर आल में नमबर ही देगा मुझे. क्योंकि दो इस्ट्रिंग अगर हो और दोनों में 30-30 लिखा में डिवाइड करूंगा तो मुझे नमबर देगा, स्ट्रिंग नहीं दे रहा है अच्छा और बाइदवे आ रहा है नल तो इसका मतलब है कि वो यहीं पे इस्ट्रू होता है तो हम यह लगा लिए न हमने कॉंसोल अब ज़र आच ट्राइ करके देखते हैं मैंने का 23 और ग्रेटर वाले पे इस्ट्रू हो आगा है टोटल 100 और और इक्सिनरी अइडर में उसके देखें रहा हैं आध देखें स्ट्रू एमने यह देखा था कि 10 चोटा है और 3 थ्री और है इस्ट्रू रगष्य और आखिगे और मैंने समझ में आगिया कि NAN जो है यह गलत वैलिडेशन है यहाँ पर NAN चेक नहीं होगा यहाँ पर मुझे एक्जेक्ली चेक करना होगा कि यह नंबर टाइप इसकी नंबर हो तो वो चेक करने का तरीखा किया है टाइप आफ यह तरीखा है उसको आफ पर किया होना चाहिए एक्वलस ओकैर किया होना चाहिए नंबर होना चाहिए यह थिक है थाइप आफ मुझे चैक्टना होगा और इस अब इस पर मुझे लगा रहे नहीं हैता вариант Thompson इसकी भी मुझे टाइप चाहिए नंबर और इसकी भी मुझे टाइप चाहिए नंबर तो मैं condition मुझे not पे लगानी होगी कि not equal to number होगा number के लाभा कुछ भी हो तो मैंने कहा कि type of total not equal to number हो जाए या type of obtain not equal to number होगा इन दोरों में से कोई भी एक हो जाए न number के equal नहीं होगा, string होगा, तो वहीं पे error देगा हो ठीक है, NAN बता दो तो अब मेरे लिए जरूरी होगा कि मैं क्या करूँ यहीं से इसको number में convert करके बेजो 23 calculate, NAN बता दिया, invalid input input या मैंने सही लिखा बाइदव है, लेकिन function में इसको convert करना होगा तो अब मैं इसको क्या करूँगा, convert करूँगा, convert करके चलाओंगा तो सही चलाओगा ठीक है, सही चलाओगा अच्छा, तो हमने क्या देगा, कि इस validation में हमारे से क्या होगई, एक mistake होगई अब इमेजन करो, यह एक जगा दस जगा लगा चुका होता, दस जगा लगा के बैठावा होता और फिर मैं जब डीबग करता है, मैं कहता है तो घलत लग गया है, फिर मुझे यह वाली लाइन उन सब जगाओं पे जागे चेंज करनी होती लेकिन अभी मोझे चेंज, नहीं करनी है, अभी एक जगा दरूँगा सब जगा चेंज होगा तो हमने यह भी इसमें रिलाइस किया कि छोटी सी चीज कैलकुलेट करने में भी कोई ऐसी गड़ड़ हो सकती है जो बात में आपको बहुत मसला करे आपकी लिए यह कोई ऐसी कॉंप्लिकेट चीज नहीं है कैलकुलेट परसेंटेज हम कई दफा पहले भी खर चुक है इसी क्लास में अच्छा तो अब हमने क्या किया फंक्शन मना लिया, सब्मिट का फंक्शन कॉल होता है वो डेटा उठाता है और डेटा उठाने के बाद यह वली जो लाइन है ना, इस लाइन इस कॉल ब्लेक बॉक्सिंग अब अमने बोला भई कैलकुलेट परसेंटेज और यह दोनों वैल्यू उसको पास कर दी यह कैसे कैलकुलेट करता है उससे हमें वो लिना देना लिए यह फंक्शन, most probably यह फंक्शन कोई और डिवेलपर भी लिखा हो ना, अगर यह फंक्शन हो सकता है किसी और डिवेलपर ने लिखा हो, मैंने लिखा भी नौ, मुझे लेना देना ही नहीं इस चीज से कि वो कैसे कैलकुलेट करता है लीनियर रिग्रेशन है होई, वो कैलकुलेट हो रहा है, और इस तरह यह मुश्किल-मुश्किल बहुत सारी मैटस है तो वो सब चीजें कैलकुलेट हो रही है, तो यह फंक्शन जरूरी निया कि मैं लिखा हो, यह सकता है किसी और ने लिखा हो अभी वो देख भी लेते हैं कि किस में लिखा हो है, यह फंक्शन बहुत though उने लिख की रखा हो है तो हमने यहां पे just एक function call किया और हमने उसको value दे दी regardless कि इस function के अंदर क्या होता है और कैसे वो generate करता है क्या क्या validation लगाता है मुझे उसका result यहां पे बिल जाता है मुझे इस function के inputs पता होते हैं और इस function का possible output पता होता है मुझे इस function का input पता है कि दो number चाहिए उसको number ही चाहिए उसको कुछ और नहीं ले गए और output पता है कि इसका output या तो null होगा या तो एक number होगा तीसरा कोई output इसका नहीं हो सकता है जो मैंने setting किया उसके हिसाब से तो इसी तरह जिस developer ने ये function लिखा होगा वो developer उसको document कर देता है कि वाई ये जो function है इसके input ये और output इसका ये possible हो सकता है तो हो हमें पहले से बता होता है और मैंने उस black boxing कर लिए इसकी उसको मैंने coin कर दिया उससे result ले लिया और उसको screen पे मैंने print कर ला दिया अच्छा ये समझ में आ गिया खुद से बना लोगे ऐसा function एक, सही है, खुद से इस तरह की app बना लोगे मुश्किल तो नहीं है अब मिसाल के दौर पे, एक function है दो matrix को plus करने वाला function वो किसी ने लिखा होगा पहले से, इंटरनेट में मौजूल है अच्छा कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है ये जो function में जिकर किया है कि हो सकता है किसी और developer में लिखा हो उसको हम कहते है library उसको क्या कहते है लाइबरेरी जब बहुत सारी books को हम एक जगा पे कठा कर देते हैं तो हम क्या कहलाता है, books की library ये function की library होती है तो जो programming के अंदर word इस्तमाल होता है जो turn इस्तमाल होती है library उसका मतलब असल में यह होता है कि बहुत सारे function को एक जगा एक अठा कर दिया है और whole library है क्या हम अभी तक कोई library यूज की है हमने इस class में अभी करेंगे इंशाल्लाइब अगली class में यूज करेंगे अच्छा तो हम कुछ एक दो library देख लेते हैं जाके को होती कैसे जैसे math की library है math.js एक math की library है अंदर गया हम इसके इन्होंने न देखो log का, square root का, derivative का ये सब का इन्होंने बना के रखागा आगा इस function इस math.square root को न मैं एक number pass करूँगा मुझे उसका square root देदेगा अब उसमें क्या किया logics हो सकती है कि अच्छा 0 का square root निगल सकता है निगल सकता है, minus का कैसे निकलेगा, plus वाले का कैसे निकलेगा ये सब को उन्होंने handle किया वे अंदर ठीक है? अच्छा, आगे देखते है math.evaluate ये पता नहीं क्या है expression solver रही है कोई भी expression इसको देंगे आप जैसे calculator होका ना, scientific calculator उसमें हम expression लिखते हैं, brackets, bracket, mark और end में equal दवाते हैं तो ये math.evaluate उस पूरी expression को क्या कर देगा? solve कर गे आपको answer देगा मिसाल के दौर पर आपने लिखा 12.7 cm to inch तो ये evaluate का formula आपको result देगा सही नहीं है तो these type of things are called libraries इन्होंने क्या किया वैले? तो function मनाएंगे ना square root, evaluate अब ये evaluate का function अगर मैं खुद लिखने बैठूँगा तो कितने इफल्स लगेंगे उसके अंदर कि भाई अगर बंदे ने पहला character क्या लिखा है फिर cm है या inch है या क्या है तो इतनों एक लगेंगे इसके अंदर इन्होंने वो सब सोच समझ के validate करके सब करके उसको रखा गया वादा है हमें जस्ट उसको इस्तमाल बना है सही है? समझ आरी ही वाली बात और देखते हैं इन्होंने क्या क्या function बनाया है थोड़ा से ऐसे एक मिनदर, docs में जाओंगा रहाँ पूरा list आई लिए अच्छा algebra भी कुछ इन्होंने बना के रखा है fractions के कुछ इसन्होंने बना के रखे हैं matrix को दर एक नदर मार लेते है matrix पर क्या है math.square वो array भी लेता है array का square निकाल के देगा और matrix भी लेता है two dimension array matrix होती है two dimension array तो इसको input कुछ इस तरह का चाहिए होगा है सही है अगर आपको matrix create करना है two by two का तो वो ऐसे आप create भी कर सकता है मैंने यह इतना ज्यादा use नी की library इतनी ज्यादा मैंने इसको use नी किया लेकिन यह पर यह चीज है मौजूद है बनी भी है आपको अगर एक array generate करना है आप चाहते हैं 0 से लेके 1000 तक की values हो और एक array generate हो जाए आप हाथ से ना लिखें तो आप यहाँ पर लिखेंगे math.range और आपने 0 लिखा और आगे 1000 लिखती हो तो पहले का value 0 होगी या आखरी 1000 होगी जीरो से लेके 1000 तक का array प्याद होगी साही नी है यह function हम भी बना सकते हैं असानी है को कि आसमान से नहीं उतरा ही हम भी बना सकते हैं एक loop चलाएंगे push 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 मारते रहेंगे बन जाएगा लेकिन उसमें छोटी छोटी बहुत सारी चीज़े होगी इसका खयाल रखना होगी मिसाल के दोर पे 0 जो हो बड़ा हो 4 छोटा हो अगर apposite दे दिया तो फिर reverse में चलेगा हो नमबर अब लूप भी reverse में चलेगा हमारे तो छोटी छोटी बहुत सारी चीज़े हैं जिसका सबका इन्होंने खयाल रखनावे और चल रखनावे ठीक है अच्छा अब इसके हम जो डॉक्यमेंट्स में चले जाते हैं किसी और में चले जाते हैं अलजबरा वले section में चले जाते हैं simplify का कुछ है इनके पास एक चीज़ दिये उसको simplify करके दे रहा है derivatives है इसके अंदर derivative के अंदर ये दो input लेता है दो number लेता है और उनका derivative calculate करके देता है कुछ इस तरह की चीज़ है rationalize का इन्होंने बना के रखा है कुछ कोई math होती है rationalization ही उसके इन्होंने functions बना के रखा है हाँ सारे जिंदगी में जो अपने math में नहीं पढ़ा ना वो सब इन्होंने किया वाल जो आप सोच सकते हैं वो इदर पहले से मौजूद है अचा यह math की एक library है math की इस तरह की कई दूसरी कई सो libraries है तो अगर में साथी ज़र पे कोई ऐसा rare चीज है जो इसमें नहीं है तो किसी दूसरी में होगा सही है किसी दूसरी में होगा और एक और चीज में इसमें क्या देख रहा था big number, number, security, customization, expression, syntax इसमें वो probability के ना function भी है वो जो अलग-अलग percentage निकलने के ना 15 वो भी इसके अंदर है वो सामने मुझे भी नजर नहीं आ रहा लेकिन है इसमें ठीक है तो जो जो आप सोच सकते हैं सब इसके अंदर है अचा इसके लाब हम एक library कोई और देख लेते हैं ठीक है हम ऐसे best libraries top 10 libraries देख लेते हैं कौन सी है 40 best known well-known libraries अचा data visualization organization की कोई library हम देख लेते हैं एक है chart.js ठीक है chart.js एक यह library है आप इसको क्या देते हैं आप इसको data देते हैं यह उसका graph draw करके देते हैं सभी है samples में जाते है तो आप नजर आ जाएगा हमें कि क्या क्या है अच्छा line chart अगर हमें बनाना है तो यह इस तरह से line chart बना के देते है इसको data किस तरह से देना होता है ऐसे देना होता है अभी हम कर नहीं रहे हम इस course में यह cover नहीं करेंग लेकिन यह module है आपको यह नहीं सोचना और यह chart बनाऊंगा तो उसमें पूरा scale कैसे बनाऊंगा यह सब पहले से module है आपने सिर्फ इनका function call करना है यह आपको पूरा chart बना के देगा इसी तरीके से आपने अगर multi-axis chart बनाना है एक से ज़्यादा line चल रही है एरिया का chart बनाना है एरिया chart कैसा होता है इस तरह का एरिया भी अंदर का show कर रहा हूँ radar वाला chart कितना मुश्किल होगा यह chart खुद से बनाना है इसको अपने data देना है और data कैसे देना है यह नीचे इन्होंने आपने एक्जेंपल करके बता है ठीक है इस्मूथ भी कर सकता हूँ इसको मैं चाहूँ तो इस्मूथ नसर डा सकता हूँ randomize करके मैं इसको अलग-अलग नंबर पे देख सकता हूँ गया रहा randomly अलग-अलग नंबर पे बना के दिखा रहा है किसी जगह पे बुरा तो नहीं लगेगा किसी पॉइंट पे आपने सही है सही है स्केल्स सब्सक्राइब यह लाइब मेच के अपने सब्सक्राइब अब अगर वैसी वैबसाइट बना रहे है जो मैच के स्कोर दिखाता हूँ लाइब तो आप यह चार्ट के लाइब्रेडी का स्तमाल करेंग उसके अंदर अछ好 अच्छा ऐसा नहीं यह खुदसे नहीं बना सकते खुदसे भी बना सकते है टाइम लगे Courtney यह Uसकरेंगा ञत करेंगा तो आइम बचेगा हमारे यह टीछर को भी इक्श blasting अ बड़े अच्छेमesper चते देगे करें आभी तो के तेनी के आवे चाहि hop बहुता है। संटाईम हम आतशे होता है कि हमा चाहई है.. तो फिर क्या करते है लोड मी एक भाना है? फिर अग वह फिर सक गबते हैं, तो सब एक करते हैं.. जा पुछ है.. अगर किसी में यह है तो फिर खुद बनाना को रहते है.. अपने मना भाते है.. यह मैत कि ऐसा फंक्शन है जो किसी लाइड इमें मौझूद नहीं है यहां में नहीं मिल रहा पिसाल के थौरप इन्कृप्शन के फंक्शन होते हैं कि जब आम डेटाबेस में पासवर्ट वगरह सेफ करते हैं तो उसको प्लेंट अप्रिप्ट करना होता है तो इंक्रिप्शन का जो प्रोसस है वो थोड़ा जाइर है कृप्तोग्राफी से ताल्लोक है तो देवलपर तो उसकी लाइबरी इस बनी विया है he could be depressed के नाम से बड़ी मशूर लाइबरेडी कि ऒो यूज करते हैं तो पिक्रिप्ट हैश में क tenः करकरग कोड़ करके उसको डेट hormone करते हैं और अपस्वर्ट कुछ न१े और इसको मैंच करते हैं तो इसकी भी Лाइबरेरी साब उससे काल फाल मिज utilizing कि यूजर ने पासवर्ट दिया उसको मैं इंक्रिप्ट करूँ खुद से तो एक तो मसला यह है कि वो फिर सेफ नहीं होगा क्योंकि मैं कितना सोच लूँगा यार कितनी चीज़ा कर लोगा एक वक्त में क्यृट्योग्तो मैं कि मैं बेस्ट इंक्रिप्शन लिखे सांव है, तो किसी ने बेस्ट inckryption लिख कर डाली है मैं उसको यूजर लोगा मैरा मसला ने, तो टाइम बचता है .. यह दया. कि function हमने जो बनाने का एक बड़ा फाइदा और ये देखा कि लोगों ने बना के रखे हैं function हम उनके function यूज़ करते हैं खुद बनाते भी नहीं है most of the time तेंगे अच्छा अगर इस function में कोई mistake है जो किसी जैसे math.js वाले के function में कोई mistake है तो इसको improve कौन करेगा वो खुद करेंगे अगर हमें को इक problem नजर आएगी हम उनके github में जाके github social media है क्योंके developers का हम उनकी github में जाके उनको report कर देंगे कि यार हम ऐसे चलाते हैं तो ये गलत रज़ड़ होता है example एक बना के देदेंगे कि ये गलत दे रहा है तो उनके बंदें बैठे हैं में community बैठी भी वो अपडेट कर देंगे उसके तो मसला हाल है तो मेरा कहल है आज की class को हम यही तक रखते हैं फिर function के जो मजीद चीजे है थोड़ी सी अगली class में कुछ रहती है फिर ES6 का जो नया syntax है वो इसका क्या है वो यह थोड़ी बहुत चीज है हमारी रहती है function की अभी वो अगली class में करेंगे और अगली class में हम object भी इंचालला बढ़ेंगे और कोशिश करेंगे कि अगली class में हम एक weather की application बना लें ठीक है weather forecast की application इंचालला हम अगली class में बनाएंगे API इस्तमाल करेंगे internet से हम data guide करेंगे weather का और ला कि हम उसको screen करेंगे ठीक है चले आप सब लोग अब जा सकते हैं इंचालला अब मिलेंगे अगली class में अब अब उसके बनाएंगे अब उसके बाद मॉंगो डीवी का data उससे connect करेंगे लिए अब उसमें टाइंगे